अस्सलाम अलेकुम कैसे हैं आप सब दोग उम्मीद करती हूँ आप सब दोग ठीक होंगे खेरिये से होंगे आज मैं आपको एक न्योर ऐसीपी सिखाऊंगी आज मैं आपको रेड हॉड एंड सौर्ट सूप बनाना सिखाऊंगी एक नए अंदास में तो चलें स्टार्ट करत हैं सबसे पहले मैंने एक चमच तक ऑई दे लिया और उसमें आधा चमच अधर्यक लेशन के पिज डाल देंगे और अच्छी तरह से खुश्पु आने तक इसको पकाएंगे उसके बाद नेक्स्ट टेप करेंगे तो खुश्पु आने तक मैं इसको अच्छी तरह से करते हैं दो मिनिट के बाद माईशला से अंद्रक लैसन की खुश्च को आना शुरू हो चुकी है अब हम इसमें डाल देंगे चिकन चिकन आप लोगों ने छोटे पीसिस में काट देना है और कलर चेंच होने तक इसको पकाएंगे उसके बाद चलेंगे नेक्स टेप के तरफ तो मिनिट में कलर चेंच होने तक इसको बूनती हूं ताकि इसकी समैल खतम हो चाहिए दो मिनिट मैं ने इसको बहुत अच्छी तरह से बूना है देखें इतने पीसिस में आप लोगों ने इसको काटना है बहुत सबरदस्त अब हम इसमें सबरूरत पानी आड़ करतेंगे तक्रीबन 5-6 कब तक मैंने इसमें पानी आड़ किया है और इसमें हम लोग डाल देंगे हस्पे जाइका नमक ठीक है हस्पे जाइका अफ़ोगने इसमें नमक आड़ करने है अच्छी तरह से चमच को चला लेने है आदे गंटे के लिए इसको पकने के लिए छोड़ देना है उसके बाद भी नेक्स टेप करेंगे तो आदे गंटे के लिए छोड़ देते हैं तक्रीबन आदा गंटा हो चुका है आशलास से बहुत अवर्दस तरही के से सूप हमारा पक रहा है हरी मिर्चें और गाजर इसमें डाल देंगे चोटे चोटे आप लोगोंने गाजरों को काट देना है और हरी मिर्चें को आप लोगोंने ऐसे काट देना है एक चमच इसमें डाल देंगे काली मिर्चें ठीक है इसको काली मिर्चों को दरदरा से आप लोगोंने पीस लेना है वो डाल देंगे इसके इलावा इसमें हम लोग डाल देंगे कैचप दो चमच के करीब इसमें हम लोग डाल देंगे कैचप इसके इलावा इसमें हम लोग डाल देंगे चिली सॉस तक्रीबन दो चमच के करीब आप लोगोंने चिली साउस डालना है इसमें हम लोग डाल देंगे विनिगर दो चमच विनिगर इसमें डाल देना है और इसमें हम लोग डाल देंगे सौया साउस तक्रीबन दो चमच आप लोगों ने इसमें सोया सॉस भी आड़ करना है जरुरत के मताबिक आप लोगों ने जितने आप लोग अपने हिसाब से डाल सकते हैं चमच भी डाल सकते हैं अब हम इसको पकने के लिए छोड़ देंगे 10 मिनिट 10 मिनिट के बाद माईशलस से बहुत जबरदस से इसकी लुक आ गई है अब हम इसमें डाल देंगे अंडा अंडे को आप लोगों ने अच्छी तना से फैंट लेना है और ऐसे इसमें डाल देना है जबरदस तरीके से और चमच को आप लोगों ने जबरदस तरीके से चला लेना है अब आप लोगों ने धिहान रखना है कि स्टील का चमच आप लोगों ने यूज नहीं करना अगर आप लोगोंने सूप को गाढ़ा करना हो तो आप लोग प्लास्टिक का चमच यूज़ करें या दखड़ीगा इन दो में से आप लोग कोई भी चमच यूज़ कर सकते हैं पांच मिनिट मैंने इसको अंडे के साथ जबरदस तरीके से पका दिया है आप लोग देख सकते हैं अब हम इसमें डाल देंगे कॉर्ण फ्लोर ठीक है दो चमच के करीब मैंने कॉर्ण फ्लोर दे दिया और उसको पानी मैंसे घोल दिया है अब जो है अच्छी तरह से इसको मिक्स करेंगे और आप देखेंगे माशाला से पांच मिनिट में ये कितनी जबरदस इसकी लुक आ जाएगी और ये गाढ़ा हो जाएगा तो पांच मिनिट मैं इसको ऐसे चलाती रहती हूँ और आप लोगों को इसकी फाइनल लुक दिखाऊंगी तो पांच मिनिट वेट करते हैं उसके बाद फाइनल लुक पांच मिनिट हो चुके हैं माशाला से सूप हमारा बहुत जबरदस तरीके से गाढ़ा हो चुके है य आप लोगों ने जरूर ट्राय करना है यह देखे कितना माशाला गाढ़ा हुए हमारा सूप और बहुत जबर्दस तरीके से अगर आप लोगों ने इस मिल स्टील का चमच यूज किया तो आप लोगों का सूप गाढ़ा नहीं होगा माशाला से फाइनल लुक आ चुकी है अब अच्छी लगें लाइक करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अच्छे कमेंट करें इंशालला कल न्यू रैसीबी के साथ हाजिर होंगी तब तक मुझे दीजिए इजाज़त अलाहाफिस